हेलो एवरीवन, आज है फोर्टीन मार्च और आज इस वीडियो में हम Dewan housing finance corporation DHFL के बारे में बात करने जा रहे हैं। आज ये शेयर तीन परसेंट से भी ज़्यादा अप रहा है, चार रुपए की तेज़ी इसमें देखने को मिली है। ऑलमोस्ट एक सौ बत्तीस रुपए के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है। तो हाल फिलहाल इसमें कौन सी नई अपडेट आई है उसके बारे में भी हम बात करेंगे और इसमें खरीदारी करनी चाहिए या नहीं उसके बारे में भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए देखते हैं। तो अगर DHFL के अगर पिछले एक हफ्ते का अगर मैं डेटा निकालूं तो पिछले एक हफ्ते में DHFL में ऑलमोस्ट साढ़े छः परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। देखिए दो सौ सत्ताईस रुपये का लो बना है और एक सौ इकतालीस रुपये का हाई इसने बनाया हुआ था। पिछले एक महीने की बात करें तो 3.24% की तेज़ी देखने को मिली है। आप चार्ट देख लीजिए इसका शेयर्स का, अगर आप चार्ट देखिए एक गिरावट आती है, फिर तेज़ी आती है, फिर हल्की गिरावट, फिर बहुत बड़ी तेज़ी आती है। फिर जितनी तेज़ी आती है यहाँ पे जो सपोर्ट बना था उतनी ही तेज़ी में यहाँ पे गिरावट आ जाती है। और देखिए यहाँ से गिरावट की शुरुआत हुई थी, यहाँ से फिर तेज़ी आई उसी प्राइस पे, फिर यहाँ से अगेन यहाँ पे बॉटम बना के फिर से बड़ी तेज़ी आई। और देखिए यहाँ पे एक और बॉटम बना, ठीक है, यहाँ पे एक सौ सत्ताईस रुपये का जो प्राइस है, आप देखिए पिछले आ, एक ही महीने में तीन बार वहां पे जाके बढ़िया बाउंस बैक करने की कोशिश की। तो अब यहाँ से हल्का सा थोड़ा सा बाउंस बैक आपको देखने को मिल सकता है इसके शेयर्स में, लेकिन अगेन खरीदारी करने से पहले वीडियो पूरा देखें। पिछले एक महीने की बात, सॉरी एक साल की बात करें तो 74% की गिरावट है। आप देखिए ये शेयर 675 680 रुपए से गिरता हुआ नीचे आ रहा है। और ऐसा नहीं है कि जब गिरावट आई इसने वापस से बाउंस बैक नहीं किया, वापस से बाउंस बैक भी किया इसने, लेकिन जितना बाउंस बैक किया उससे कई ज्यादा इसमें गिरावट आ जाती थी। पिछले तीन साल की अगर हम बात करें तो तीन साल में 27% से भी ज़्यादा की गिरावट ज़रूर है इसके शेयर्स में। एक सौ चार रुपये तक का भी लो बना चुका है ये शेयर। यहाँ पे आप देखिए एक सौ अस्सी रुपये के आसपास यहाँ की जो लाइन बनी हुई है, यहाँ इस तरफ आने की कोशिश कर रहा है, लेकिन बहुत मुश्किल है कि इतने तक पहुँचना। अगर पिछले दस साल की हम बात करें तो दस साल में तीन सौ पैंसठ परसेंट का ग्रोथ ज़रूर है, ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ का लो है और छः सौ पचहत्तर, छः सौ अस्सी रुपये के आसपास का हाई इसने बनाया हुआ था। और अब बात करेंगे मार्केट कैप की, तो देखिए स्मॉल कैप इंडस्ट्री बन के रह चुका है ये। चार हज़ार एक सौ चालीस करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। एनएससी में अगर हम आज बात करेंगे तो देखिए वॉल्यूम ट्रेड बढ़िया है, दो करोड़ से भी ज़्यादा का वॉल्यूम ट्रेड इसका देखने को मिल रहा है। नतीजे जैसे हम पहले भी इस इसके बारे में बात कर चुके हैं पिछले वीडियोस में, उतने अच्छे नहीं है। बात करेंगे शेयर होल्डिंग की, तो देखिए प्रमोटर्स के पास thirty nine point twenty one percent की होल्डिंग है, एफ I S के पास twenty two point twenty five percent की होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड के पास zero point fifty two percent की होल्डिंग है, इंश्योरेंस कंपनी के पास कोई होल्डिंग नहीं है, नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास thirty four point forty four percent की होल्डिंग है। और देखिए प्रमोटर्स के द्वारा शेयर एक भी गिरवी नहीं है, प्रमोटर्स की इतनी thirty nine point twenty one percent holding जरूर है, लेकिन जो अपडेट है जो जो पिछले दिनों भी आई थी वो ये है कि प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग बेचने जा रहे हैं क्योंकि उनके पास नया पैसा नहीं है, कैश की दिक्कत से ये लोग जूझ रहे हैं, तो इसके लिए वो ये लोग अपनी होल्डिंग बेचने जा रहे हैं। तो शायद अगर जब नेक्स्ट क्वार्टर अपडेट होगा तो यहाँ पर शायद आपको प्रमोटर्स की होल्डिंग थोड़ी सी कम दिखाई दे। आठ म्यूचुअल फंड स्कीम्स ने इसमें अपना पैसा लगाया है, one seventy one F Is भी इसमें इन्वेस्टेड है और देखिए डिविडेंड भी पे कर रहा है 25%, मतलब पर शेयर आपको दो रुपये पचास पैसे यहाँ पर मिल रहे हैं। और जो एक न्यूज़ आई है, सबसे दो एक्चुअली दो दो न्यूज़ आई है आज DHFL को लेकर, उसमें से जो पहली न्यूज़ है मनी कंट्रोल का ये आर्टिकल है और वो है कि DHFL denies the report of clean chit by housing regular regulator. तो जैसे कि जो क्लीन चिट की बात की जाए तो DHFL ने उसको डिनाई किया है कि ऐसा कुछ नहीं है। देखिए Dewan housing finance court denies on the March fourteen, आज ही की बात है ये। A media report that the housing uh, that a housing regulator gave it a clean chit on allegations on the mortgage lender has created shell companies to the diverted funds. तो DHFL ने आखिर इस रिपोर्ट को डिनाई कर दिया है जो शेल कंपनीज के बारे में जो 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 न्यूज़ थी कि अलग अलग शेल कंपनीज को लेकर उन्होंने आ, खुद को ही लोन बांटे। पहले तो उन्होंने अब खुद शेल कंपनीज क्रिएट की, फिर उन शेल कंपनीज को लोन बांटे। और जो इसके रिगार्डिंग जो हाउसिंग रेगुलेटर ने उनको क्लीन चिट दी थी तो उसको उन्होंने डिनाई किया है अभी हाल फिलहाल DHFL ने। तो देखिए the auditor last week dismiss the media allegation that DHFL has created shell companies to divert funds. तो जो ऑडिटर है जैसे कि टीपी ओसवाल जिसका नाम आया था, उन्होंने DHFL पे जो एलिगेशंस लगे थे कि DHFL ने शेल कंपनीज को बनाया फंड को डाइवर्ट करने के लिए, तो उसको लेकर उन्होंने कहा था कि ऐसे कोई एलिगेशन नहीं, कोबरा पोस्ट ने बेसलेस एलिगेशन लगाया था, ऐसा ऑडिटर ने कहा था।
But said the firm is monitoring the loan was inadequate, raising risk that some of that would turn sour. तो उन्होंने साथ में ये भी कहा था कि ऐसा कुछ नहीं, उन्होंने शेल कंपनी को क्रिएट नहीं किया, लेकिन साथ में ये भी कहा था उन्होंने कि जो लोन्स उन्होंने दिए हैं वो उतने बेहतर लोन नहीं है, वो रिस्की लोन है, वो फंस सकते हैं। ऑडिटर ने ये भी कहा है। तो ये एक पहली रिपोर्ट है DHFL की तरफ से इसका बैन आया है। और दूसरा ये है कि NBH complete the inspection of DHFL book. NBH मतलब नेशनल हाउसिंग बैंक, ठीक है। तो National Housing Bank has concluded its inspection of book of Dewan Housing Finance Corporation. तो दीवान हाउसिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशन में जो भी लोनिंग को लेकर मिस अप्रोप्रिएशन चल रहा है उसको लेकर उन्होंने इनकी जो पूरी बैलेंस शीट मांगी थी, बुक मांगी थी कि वो हमें दिखाइए, हम उसको चेक करेंगे। तो फाइनली उन्होंने वो बुक का इंस्पेक्शन चेक कर लिया है। हालांकि उन्होंने ये बताया नहीं है कि सब कुछ सही है या नहीं। देखिए, the four member committees of the housing regulator check the company's book of account in office in New Delhi, Nagpur, Mumbai and expected to submit the report next few weeks. तो उन्होंने जो DHFL की जो ऑफिस है, ठीक है, उस न्यू दिल्ली, नागपुर एंड मुंबई, उन्होंने वहां पे उनकी जो अकाउंट्स बुक होती है उनको चार मेंबर की जो कमेटी है उन्होंने उसको चेक किया और वो जो अपनी रिपोर्ट है वो सबमिट नहीं किया। रिपोर्ट आने वाले कुछ हफ्तों में वो रिपोर्ट सबमिट करेंगे। The inspection ended last week, तो लास्ट वीक में इंस्पेक्शन खत्म हुआ है। तो द तो देखना है कि आखिर वो कौन सी रिपोर्ट सबमिट करेंगे, उसका इफेक्ट भी आपको DHFL के शेयर्स में देखने को मिलेगा। ठीक है, DHFL senior executive including CFO Santosh Sharma, president और retail Harshil Mehta and the senior officer as were present at the meeting where the lender sought clarity of the independent auditor. जो इंडिपेंडेंट ऑडिटर की तरफ से ही बताया जाए तब ये लोग भी वहां पे मौजूद थे, ऐसा बताया जा रहा है। The queries email to DHFL, NHB and Union Bank of the India the remain unanswered till the publications of the report. तो देखिए क्वेरीज उनको मेल की है लेकिन अभी तक किसी भी तरीके का आंसर नहीं मिला है। देखिए तो जैसे कि हम सबको पता है कि जनवरी में DHFL पर कोबरा पोस्ट ने अक्यूज किया था DHFL के प्रमोटर्स को कि उन्होंने इकतीस हजार करोड़ शेल कंपनियों, पहले तो खुद शेल कंपनीज बनाई और उस सेल कंपनियों को इकतीस हजार करोड़ के लोन बांटे। तो और यह है कि TP Ostwal examine the allegation and submit इस रिपोर्ट क्लियरिंग the company. और, और उसके बाद जो पिछले हफ्ते रिपोर्ट आई थी टीपी ओसवाल की, उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, DHFL ने ऐसा कुछ नहीं किया है। तो उसकी वजह से आपको पता हो तो DHFL के शेयर एक ही दिन में सत्रह परसेंट तक उछल भी गए थे। तो ये कुछ अपडेट्स है जो यहाँ पर देखने वाली ब, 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 आ, देखने वाली चीज़ है यहाँ पर। और जैसे कि मैंने कहा कि यहाँ पर जो उन्होंने एन नेशनल हाउसिंग बैंक ने उनकी जो अकाउंट्स बुक है उसको चेक किया है और अपनी रिपोर्ट वो आने वाले कुछ हफ्तों में सबमिट करेंगे। तो जब वो सबमिट करेंगे तब भी देखने वाली बात होगी कि वो कौन सी रिपोर्ट सबमिट करते हैं। अगर पॉजिटिव में होगा तो शेयर्स में बढ़िया उछाल आएगा, अगर नेगेटिव में होगा तो शेयर्स में बहुत बड़ा भूचाल भी आएगा, ठीक है। वो तो दोनों पॉसिबिलिटीज आपको ध्यान रखनी चाहिए। यहाँ पे 85% बाइंग रिकमेंडेशन है मनी कंट्रोल की, according to money control user. 12% sell है, सेल रिकमेंडेशन है, 3% होल्ड रिकमेंडेशन यहाँ पर मुझे देखने को मिल रही है। अगर मैं यहाँ पे म्यूचुअल फंड की होल्डिंग निकालूं तो देखिए यूटीआई ही अप, यूटीआई आईडीबीआई के पास इनकी होल्डिंग है और ऐसा नहीं है कि होल्डिंग इनकी करोड़ों में है, ठीक है, लाखों में है और लाखों में भी 10 लाख से ऊपर कोई होल्डिंग नहीं है। इवन 1.5 लाख की होल्डिंग भी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो काफ़ी लोग इसमें से आ, निकल गए हैं और मेरे हिसाब से अगर आप रिटेल इन्वेस्टर्स हो तो हाल फिलहाल इसके शेयर से आप थोड़ा सा दूर रहिए, क्योंकि कंट्रोवर्सीज अभी तक DHFL में ख़त्म नहीं हुई है। नो डाउट इसमें तेज़ी भी आ सकती है, लेकिन एक बात हमेशा याद रखिए कि बड़ी गिरावट भी आने के चांसेस है। तो बेटर यही होगा कि रिटेल इन्वेस्टर्स हाल फिलहाल इसके शेयर से दूर रहे जब तक कोई पॉजिटिव रिपोर्ट नहीं आती, जब तक एन आ, इनकी रिपोर्ट नहीं आती नेशनल हाउसिंग बैंक की, जब तक कोई रिपोर्ट नहीं आती तब तक इसके शेयर से मेरे हिसाब से आ, हाथ डालना सही नहीं होगा। और दूसरी बात है कि इनकी रिपोर्ट आने के बाद भी देखने वाली बात होगी कि DHFL जो अपने प्रमोटर्स की होल्डिंग बेचकर जो पैसे इकट्ठे करेगा और उससे फिर लोनिंग स्टार्ट होगी, जब तक इसकी लोनिंग स्टार्ट नहीं होती, जब तक लिक्विडिटी की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती DHFL में, तब तक इसमें इन्वेस्ट करना अच्छी बात नहीं होगी। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ अभी इसको सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you.